हिंदी में यूपीएससी की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।
नमस्कार, StudyIQ IAS हिंदी में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है Manish Shrivastava और दिन के 12 बजे आपको एक प्रोग्राम मिलता है जिसमें हम एक सब्जेक्ट पढ़ते हैं जिसका नाम है पर्यावरण और पारिस्थितिकी। और पर्यावरण पारिस्थितिकी के क्रम में आज हम पहुंच चुके हैं लेक्चर नंबर 26 तक, मतलब लेक्चर नंबर 26 के बारे में आज पढ़ेंगे। और अभी हमारा जो क्रम चल रहा है उसमें हमने अलग-अलग संगठनों के बारे में पर्यावरण से जुड़े हुए पढ़ना स्टार्ट किए थे, जिसमें हमने यूएनईपी को पढ़ लिया, हमने आईयूसीएन को पढ़ लिया है, हमने डब्ल्यूडब्ल्यूएफ को कंप्लीट किया था और पिछले सेशन में हमने साइट्स नाम के एक संगठन को देखा था, the convention of the international trade of endangered species of the wild flora and fauna, ये हमने पढ़ा था। आज हम जो पढ़ने जा रहे हैं वो एक और संगठन महत्वपूर्ण है जिसको WMO कहा जाता है, यानी वर्ल्ड Meteorological Organisation. इसको हिंदी में बोला जाए तो ये कहा जाता है विश्व मौसम विज्ञान। मेट्रोलॉजिकल का मतलब मौसम से जुड़ा हुआ विज्ञान और उससे जुड़ा हुआ एक संगठन, उसके बारे में आज हम अच्छे से चर्चा करेंगे। तो ध्यान से आज का सेशन आप लोग देखेंगे, बहुत सारी नई जानकारियां आपको मिलेंगी। और हमने कई संगठन जो पढ़े थे उसमें भी WMO का नाम आया था, तो वहीं से जुड़ती हुई कहानी मैं बताऊंगा किस तरीके से बना। पहले इसका नाम WMO नहीं हुआ करता था, ये बहुत ही पुरानी ऑर्गेनाइजेशन है। अगर एनवायरनमेंट के अंतर्गत आपसे कोई पूछे कि बहुत सबसे पुरानी ऑर्गेनाइजेशंस में किसी का नाम बताओ तो WMO का मिलेगा। आप कहेंगे सर 1948 में तो आईयूसीएन बन गया था, ये तो 1950 में बना, लेकिन 1950 में इसका नाम WMO हुआ, इससे पहले भी इसका नाम कुछ और हुआ करता था। वो कहानी को भी आज समझेंगे, बहुत सारी नई चीज़ें पता चलेंगी, तो ध्यान से आखिरी तक सेशन को देखेंगे। तो हम जिस क्रम में बढ़ रहे हैं ये स-, कुछ चीज़ें हैं जो आगे चलकर पढ़ेंगे, पारिस्थितिकी, जैव विविधता, प्रदूषण, पर्यावरण। अभी हम फोकस कर रहे हैं वैश्विक तापन हो चुका है, ओजोन क्षरण हो चुका है, ये टॉपिक हमारा चल रहा है जिसमें हम संगठन, सम्मेलन जितने भी महत्वपूर्ण हैं जो पर्यावरण विषय से आपको पूछे जाते हैं अलग-अलग, वहां से हम इस चीज़ को कवर करते हैं। तो आज हम क्या करेंगे, WMO को पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं और WMO की अच्छे से समीक्षा करते हैं कि भाई WMO किस तरीके से आपके लिए महत्वपूर्ण हो जाता है, क्या-क्या चीज़ें इसमें आपको याद रखनी है, कि कहाँ-कहाँ से आपसे पूछा जा सकता है। तो इन सारे विषयों को देखेंगे जो कि आपका संगठन और सम्मेलन के अंतर्गत आता है। इसके अलावा शब्दावलियों पर भी मैं आगे चर्चा करूंगा। तो देखा जाए तो शुरू करने से पहले आपके लिए एक और महत्वपूर्ण सूचना है, पी टू आई बैच 11 अगस्त से शुरू हो रहा है, हिंदी माध्यम, इंग्लिश और इंग्लिश के लिए। मेरा कोड है मनीष लाइव, आप इसको यूज़ करेंगे तो 29,999 में पी टू आई बैच में आप एनरोल कर सकते हैं। 2024 के लिए जो लोग प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही शानदार अवसर है। दिल्ली आने का मॉर्निंग बैच है, इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा पीडीएफ आपको इस टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगी, यहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड कर लेंगे। ये टेलीग्राम ग्रुप है, ये मेरी मेल आईडी है, ये इंस्टाग्राम आईडी है, कहीं पर भी क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। चलिए, तो हम जो बात कर रहे थे कि भाई एक संगठन बना, कब बना? 1873 में बना।
1873 में एक संगठन बना था जिसका नाम था इंटरनेशनल मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन यानी आईएमओ। आप बोलेंगे सर आज की क्लास तो WMO की है, तो भाई ये 1873 में बना था, लेकिन 1950 में एक दिन आया जिसको कहा जाता है 23 मार्च। 23 मार्च का जो दिन है वो काफ़ी महत्वपूर्ण है और इस दिन 23 मार्च 1950 को बन गया WMO, world meteorological organisation. वो आप सोचेंगे सर क्या फ़र्क पड़ता था, पहले अंतर्राष्ट्रीय था फिर विश्व हो गया, लेकिन इन दोनों में अंतर होता है। ये आज की क्लास में समझना है। सबसे पहले आप लोगों को अभी तक कोई अंतर नहीं समझने आता था कि कहीं पर लिखा है अंतर्राष्ट्रीय एवं विश्व, लेकिन पर्यावरण और इस संगठन ने इन दोनों में बताया कि कुछ अंतर होता है। तो क्या होता है अंतरराष्ट्रीय मतलब यहां पर दो राष्ट्र भी हो सकते हैं, तीन राष्ट्र भी हो सकते हैं, दस राष्ट्र भी हो सकते हैं। तो अंतरराष्ट्रीयों में कोई विश्व के अलग-अलग देशों के बीच में कोई एग्रीमेंट हुआ है, समझौता हुआ है, उस चीज को आप इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं। लेकिन जिसके आगे लग जाता है शब्द विश्व, यानी वो पूरे विश्व के लिए काम करने के लिए प्रयास करता है, उसका लक्ष्य उन सारे देशों को साधना नहीं होता है। जैसे डब्ल्यू एच ओ है, जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन, डब्ल्यू एच ओ की बात करें तो डब्ल्यू एच ओ ऐसा नहीं करता है कि भाई कोविड जो है वो अमेरिका को ना हो, बाकी सारे देशों को हो जाए। तो वो जो कोविड में गाइडलाइन जारी कर रहा था वो सारे देशों के लिए काम कर रहा था। तो यहां पर आज ध्यान से समझ लीजिए जिनको नहीं पता था, अंतर्राष्ट्रीय स्तर का मतलब कि भाई किसी दो देशों के बीच में कोई सामूहिक संगठन बन गया और उसके ऊपर उन्होंने बात करना चालू कर दी। तो 1873 में यूरोप के अंतर्गत मौसम के लिए एक संगठन बनाया गया था, इंटरनेशनल मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन। तो इसमें सिर्फ यूरोप के देश थे। अब जब भारत भाग बना है तो भारत इसका सदस्य कब बन रहा है? तो भारत इसका सदस्य 1950 में बन रहा है। ये समझिए क्यों, क्योंकि ये तब जाकर इसका नाम क्या हुआ, विश्व मौसम विज्ञान संगठन। तो विश्व शब्द का मतलब है कि ये पूरे विश्व के समूह के लिए काम करता है। इसका जो लक्ष्य है वो किसी भी जगह पर लाभकारी ना होते हुए एक तरीके से क्या हो जाता है, तो एक सामाजिक स्तर पर काम करना, विश्व के लिए सोचना और उनके वेलफेयर के लिए काम करना, उनके उत्थान के लिए काम करना, ये होता है। तो अंतरराष्ट्रीयों में दो राष्ट्र भी हो सकते हैं, तीन राष्ट्र भी हो सकते हैं, पांच राष्ट्रों के बीच में भी कोई अंतर्राष्ट्रीय समझौता हो सकता है या अंतर्राष्ट्रीय संगठन हो सकता है। लेकिन ये अंतर्राष्ट्रीय था 1873 में जब बना और उसके बाद 1950 में पूरा समीकरण बदल गया, क्योंकि इसका नाम रख दिया गया विश्व मौसम विज्ञान संगठन। हम हर वर्ष जो meteorology डे मनाते हैं, वर्ल्ड meteorology डे, यानी विश्व मौसम विज्ञान, मौसम विज्ञान दिवस जो मनाया जाता है, वो मनाते हैं 23 मार्च को। ये तब हुआ जब WMO का गठन हुआ। और देखा जाए तो 1945 में क्या हो गई थी एक घटना, संयुक्त राष्ट्र भी बन गया था। तो आज ये संयुक्त राष्ट्र संघ की एक एजेंसी के तौर पर मिलती है, लेकिन जब गठन हुआ तब कोई डब्ल्यू एच यू एन ही नहीं था, यूनाइटेड नेशंस ही नहीं था, संयुक्त राष्ट्र ही नहीं था। तो ये 1950 में संयुक्त राष्ट्र की एक एजेंसी के तौर पर आज काम कर रहा है, लेकिन जब 1873 में बना सिर्फ ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे था, इंटरनेशनल था। विश्व वैश्विक स्तर पर जो चालू हुआ वो आपका 1950 में हुआ। तो ये सबसे पहला अंतर आज की क्लास में आपने सीखा होगा, कई स्टूडेंट्स को नई चीज पता चली होगी। तो भाई ये सबसे पहले क्या था, अंतर अंतर्राष्ट्रीय मौसम विज्ञान संगठन यानी आईएमओ कहलाता था, ना कि WMO. तो ये इसमें लगभग 75 साल का समय लगा, उसके बाद नामकरण बदला है। तो यहां पर 1873 की बात करें, 1873 में ये यूरोप में चालू हो गया था। अब इसी को देखते हुए भारत में भी कुछ बदलाव किए गए। दो साल बाद 1875 में भारतीय मौसम विज्ञान जो विभाग है उसको बनाया गया था। आज आप आईएमडी के बारे में सुनते हैं, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट। आईएमडी बहुत सारी चीजें जारी करता है, जैसे कभी उड़ीसा के तट पर क्या स्थिति रहेगी, कोई चक्रवात आ रहा है, ये सारी खबरें हमें आईएमडी देता है। और आईएमडी जो काम कर रहा है वो आज विश्व मौसम विज्ञान संगठन के तौर पे काम कर रहा है, लेकिन 1875 में इसके दो साल बाद बन गया था। 1905 के आसपास इसका जो हेडक्वार्टर था शिमला में हुआ करता था, 1928 में पुणे आया, और अभी आईएमडी पूरी तरह से कहाँ काम करता है तो दिल्ली में उसका हेडक्वार्टर है। तो हम यहां पर बात कर रहे हैं किसकी, अंतर्राष्ट्रीय मौसम विज्ञान संगठन यानी इंटरनेशनल Meteorological Organisation. तो इसकी उत्पत्ति अंतर्राष्ट्रीय मौसम विज्ञान संगठन से हुई। किसकी उत्पत्ति, हम WMO की बात कर रहे हैं। ये पहले क्या था, अंतर्राष्ट्रीय मौसम विज्ञान संगठन से हुई थी, जिसे वर्ष 1873 के वियना अंतर्राष्ट्रीय मौसम विज्ञान कांग्रेस के बाद स्थापित किया गया था। वियना कहाँ, तो यूरोप का ही एक देश ऑस्ट्रिया है, वहां की राजधानी वियना है। तो वियना में एक कांग्रेस हुआ था, मतलब कॉन्फ्रेंस हुआ था। वहां पर यह विचार हुआ कि यूरोप के कई देशों ने मिलकर कि हम मौसम के लिए, क्योंकि आप आज देखते हैं कि हमारे लिए बहुत ज़रूरी है आज वेदर फोरकास्ट। आप कहीं जाते हैं या अपने शहर के अंतर्गत ही आकलन करते हैं तो कई तरह के अलर्ट जारी होते हैं, कहीं रेड अलर्ट जारी हो रहा है, कहीं ऑरेंज अलर्ट जा, जारी हो रहा है। इन सारी वजहों से क्या होता है, लोग पहले से अवेयर हो जाते हैं, जागरूक हो जाते हैं, और कोई भी आपदा का जो असर होता है उसको निम्न कर दिया जाता है, उसको बहुत ज़्यादा रिड्यूस कर दिया जाता है। तो इसलिए ये संगठन हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं। अगर आपको पता है कि भाई आप इस कहीं घूमने जा रहे हैं, मान लिया जाए कोई बीच एरिया में जा रहे हैं, गोवा घूमने जा रहे हैं या चेन्नई के बीच पर जा रहे हैं, मरीना बीच घूमने का आपने प्लान बनाया है, लेकिन आपको एक एडवाइजरी मिल गई, आईएमडी ने एक एडवाइजरी जारी कर दी कि अभी भाई 15-20 दिनों तक इस तट पर कोई ना जाए, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा अभी मौसम विकराल हो सकता है, कोई चक्रवात आ सकता है, तो इस समय आप जितने प्लान है उनको कैंसिल कर दो। तो इसने क्या किया, जान मान का जो हानि हो सकती थी उसको कम कर दिया। तो यही विचार कहाँ पे आया, सबसे पहले आया यूरोप के देशों में, क्योंकि विकसित देश थे, पैसा कमा चुके थे, तो उस समय इतना ज्यादा उन जब भी देखिए पर्यावरण एक ऐसा विषय है जो भर पेट, मतलब जब पेट भरा होता है तब ये विषय लोगों को समझने आना चालू होता है, उससे पहले नहीं आता, तब तक वो पर्यावरण की दोहन शोषण करते रहते हैं। तो वहां के भी लोगों को लगा कि भाई हम ऐसा कोई संगठन बनाएं जिससे हम जो कई तरह की घटनाएं होती हैं मौसम संबंधी, कि तापमान में बदलाव हो गया, दाब में बदलाव हो गया, वायु में बदलाव हो गया, आर्द्रता में बदलाव हुआ, या कहीं पर स्नोफॉल हो रहा है, कहीं वर्षा हो रही है, तो इन सारी चीज़ों के बारे में हम कोई तो एक स्टेप उठाएं। तो 1873 में स्टेप उठाया गया। तब ये यूरोप के ही देशों तक सीमित था, इसलिए नाम क्या था, अंतरराष्ट्रीय। अंतरराष्ट्रीय मतलब देशों के बीच में, इंटर नेशनल, कई नेशंस के बीच में, कई देशों के बीच में होने वाला काम जो था एक संगठन के तौर पर आईएमओ बना, और जो बाद में विश्व मौसम विज्ञान संगठन में तब्दील हुआ। तो 23 मार्च 1950 को WMO कन्वेंशन के अनुसमर्थन द्वारा WMO मौसम विज्ञान और जलवायु परिचालन, जल विज्ञान और इससे संबंधित भूभौतिकीय विज्ञान हेतु संयुक्त राष्ट्र की विशेष एजेंसी बन गई। तो यूनाइटेड नेशंस यानी यूएन, संयुक्त राष्ट्र की ये एजेंसी बनने में इसको कई वर्ष लगे, और ये वर्ष कौन सा है, 1950 का है। तो 1950 में जाकर 23 मार्च की डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, इस ये याद रख लेंगे। 23 मार्च जो मैंने अभी आपको शुरू में बताया कि 23 मार्च को पूरा का पूरा समीकरण बदला है, और 23 मार्च को जाकर ये एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन बना जो यूएन के अंतर्गत था। अब यूएन के अंतर्गत ये क्या है, विश्व के लिए काम कर रहा है, तो ये कई सारी संगठनों के साथ मिलजुल कर काम करता है। तो WMO के कन्वेंशन का अनुसमर्थन द्वारा स्थापित WMO मौसम विज्ञान, मौसम और जलवायु, मौसम विज्ञान यानी आपका सीधे तौर पर हम यहाँ पर दोनों ही विषयों पर बात करते हैं, मौसम की भी और जलवायु की भी। आप लोग ने इतना तो पढ़ ही लिया है अभी पढ़ते पढ़ते कि जलवायु का मतलब होता है दीर्घकालीन अध्ययन। किस चीज का दीर्घकालीन अध्ययन? तो इसमें दाब है, इसमें ताप है, इसमें वायु है, इसमें वर्षा है। इनका जब आप बहुत लंबे समय तक अध्ययन करते हैं तो क्लाइमेट हो जाता है। इसी को अल्पकालीन अध्ययन करते हैं तो मौसम हो जाता है। तो WMO जो है वो कई लोगों के साथ मिलकर काम कर रहा है, जिसमें परिचालन, जल विज्ञान, इस मतलब जल से जुड़ा हुआ विज्ञान भी इससे जुड़ा हुआ है, भूभौतिकीय विज्ञान, और ये पूरी तरह से संयुक्त राष्ट्र संघ की एजेंसी है जो विश्व के कल्याण के लिए काम कर रही है, ना कि किसी देशों के कोई तरह के एक वैचारिक सम्यता जो बनी हुई है उसके आधार पर काम कर रही है। तो थोड़ा सा अंतर है। 1873 में आईएमओ था जो बन गया WMO 23 मार्च 1950 को, तो ये बन गया। अब ये क्या है, अगर आपसे पूछा जाए कि क्या ये गैर सरकारी संगठन है, तो नहीं, इसमें सब सरकारों का समर्थन है और सरकारें मिलकर काम करती हैं, क्योंकि भारत में एक विभाग है जिसको हम क्या कह रहे हैं, आईएमडी विभाग, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट। अब इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट क्या करता है, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट यानी भारतीय मौसम विज्ञान विभाग, जिसका वर्तमान में हेडक्वार्टर आपको कहाँ देखने मिलता है? न्यू दिल्ली में देखने मिलता है, लेकिन 1928 के बाद पुणे में हुआ करता था। आज भी पुणे में है इनकी एक प्रयोगशाला जहां से बहुत सारी जानकारी हमें मिलती है। उससे पहले ये शिमला में भी हुआ करते थे। 1905 के आसपास अगर देखा जाए तो शिमला में भी थे। इनको कब बना दिया गया था? ये 1875 में बन गए थे। 1873 में आईएमओ बना और आईएमडी बन गया 1875 में। तो जब 1950 में भारत ने हस्ताक्षर कर दिए, भारत एक सदस्य बन गया 23 मार्च को, किसका? WMO का। तो WMO के साथ क्या होता है कि WMO कई जानकारियां प्रदान करता है जिसको आईएमडी लेता है, और कई आईएमडी शोध करता है वो WMO को देता है। जैसे ब्रुनई हो गया, वियतनाम हो गया, आपका इंडोनेशिया हो गया, यहाँ के मौसम के लिए भी भारत कई इनपुट्स दे देता है जो वहां पर काम आते हैं। तो ये वैश्विक स्तर पर है, यहाँ पे कोई अपने देश का सोचकर काम नहीं होता है, क्योंकि मैंने बताया वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन है WMO और भारत भी उसका सदस्य है, हस्ताक्षर करता है। तो भारत भी यही चाहता है कि भाई किसी भी तरीके से हम मौसम के लिए कुछ अपना अपना ना सोचें। तो इसमें क्या है कि भारत इसका हस्ताक्षर करता हुआ, तो ये बन गया एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन। देखिए इसको समझिए, जब ये 1873 में बना तो 1873 में ये कुछ ही सरकारों का एक अंतर्राष्ट्रीय अंतर सरकारी संगठन था, लेकिन पूरे वैश्विक स्तर पर ये 1950 में लागू हो गया, क्योंकि हमने इसका नाम विश्व मौसम विज्ञान संगठन किया। तो ये एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, यानी आईजीओ है, यानी अंतर सरकारी संगठन है। और अंतर सरकारी संगठन का सीधा सा अर्थ है कि ये सरकारों के द्वारा बनाया गया होगा या ज्वाइन किया गया होगा। इसमें जो निर्णय लिए जाते हैं वो सामूहिक निर्णय होते हैं। इसके अलावा इसमें अंतर्राष्ट्रीय नियमों की भी रखकर नियम को बनाया जाता है। तो 23 मार्च 1950 को WMO बना है, ना कि आपका आईएमओ बना है, याद रख लेंगे। ये थोड़ा सा इसमें डिफिकल्ट पार्ट है जो आप याद रखेंगे। इसके अलावा इसका हेडक्वार्टर भी जिनेवा ही मिलेगा। तो हमने बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस पढ़ी अभी, यूएनईपी पढ़ा, भाई यूएनईपी का कहाँ है? तो नैरोबी में है, केन्या के अंतर्गत। फिर हमने आईयूसीएन का पढ़ा था, इसके अलावा डब्ल्यूडब्ल्यूएफ का पढ़ा, और पिछली क्लास में हमने जो देखा था वो साइट्स के बारे में पढ़ा था। ये सारे के सारे स्विट्जरलैंड में, ये स्विट्जरलैंड के ग्लैंड में है जो जिनेवा के पास है, डब्ल्यूडब्ल्यूएफ भी ग्लैंड में है, साइट्स जो है वो जिनेवा में है। ऐसे ही आज जो हम ऑर्गेनाइजेशन पढ़ रहे हैं WMO, इसका हेडक्वार्टर भी कहाँ बनाया गया है? जिनेवा में ही बनाया गया। तो जिनेवा में ही है। अब आपसे कभी कोई पूछ ले कि भाई ये सारे हेडक्वार्टर जितने ये ऑर्गेनाइजेशंस दिख रही हैं ये स्विट्जरलैंड में क्यों बनाई जाती हैं, तो इसके दो कारण हैं, इसको भी आज समझ लीजिए कि भाई ऐसा क्यों है। स्विट्जरलैंड एक ऐसा देश रहा जिसने अपने संविधान के अंतर्गत भी ये विचारधारा रखी कि हम किसी गुट के साथ नहीं जाएंगे। गुट के साथ मतलब जैसे आपने सुना कि शीत युद्ध चल रहा था, तो शीत युद्ध दो देश थे जिसमें यूएसए था और यूएसएसआर था। अब देखा जाए तो भारत का हमेशा पक्ष यूएसएसआर की तरफ रहा है। अब इन दो, भारत कहीं ना कहीं पक्षधर हो गया, लेकिन स्विट्जरलैंड ने हमेशा अपने संविधान में भी ये विचारधारा को फॉलो किया कि हम किसी गुट के साथ नहीं जाएंगे। दूसरा, दोनों विश्व युद्ध हुए, सेकेंड वर्ल्ड वॉर की बात करें चाहे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की बात करें, 1914 से 1918, और दूसरा विश्व युद्ध हुआ उन्नीस सौ उनचालीस से 1945। इन दोनों ही विश्व युद्धों में स्विट्जरलैंड ने भाग नहीं लिया। यूरोप के अंतर्गत सबसे ज्यादा विश्व युद्ध का फर्क पड़ा था, लेकिन स्विट्जरलैंड एक न्यूट्रल देश बनाया जाता है। तो भाई कोई भी ऐसा देश जहां पर कोई संगठन का मुख्यालय हो, मीटिंग्स हो, तो हो सकता है कि किसी देश के अंतर्गत वैचारिक सम्यता ना आए। जैसे मान लिया जाए इजराइल में ही कोई सम्मेलन होने लगा, तो इजराइल में अगर कोई सम्मेलन होगा तो कई जो मुस्लिम देश हैं उसका बहिष्कार कर देंगे। अब भारत में हो जाएगा तो भाई पाकिस्तान नहीं आएगा, पाकिस्तान में हो जाएगा तो भारत नहीं जाएगा, चीन में हो जाएगा तो हो सकता है भारत ना जाए। तो ऐसा बहुत दिक्कत हो सकती थी। तो ये काफी सोचकर दो विषय रखे गए कि भाई एक ऐसा देश चुना जाए जहां पर संगठनों के हेडक्वार्टर्स हो, जिसको विश्व युद्ध का खतरा ना हो, जिसने कहा है कि हम पूरी तरह से हम बाध्य हैं कि हम कोई युद्ध में किसी गुट में पड़ेंगे ही नहीं और हम ऐसी विचारधारा पे चलेंगे जिसमें हम शांति को स्थापना करेंगे। और काफी सुंदर भी है स्विट्जरलैंड, टूरिज्म में भी काफी आगे है। तो इन सारे विषयों के कारण आपको अधिकतर हेडक्वार्टर्स स्विट्जरलैंड में देखने मिलते हैं, चाहे वो WMO का भी हो, विश्व मौसम विज्ञान संगठन का भी हो। तो 1950 में 23 मार्च के दिन एक संगठन बन गया जिसको हमने क्या कह दिया, विश्व मौसम विज्ञान संगठन। और ये हमें हर तरह की जानकारियां देता रहता है, चाहे वो चक्रवात आ रहे हों, चाहे वर्षा कहीं पर होने वाली हो, चाहे कहीं बाढ़ आने का खतरा हो, चाहे आपका सूखे पड़ने की संभावना हो। मौसम से जुड़े जितने आकलन हो सकते हैं कि तापमान में बदलाव होना, दाब में बदलाव होना, प्रेशर में चेंज होना, वर्षा का अलग अलग अनुपात हो, आर्द्रता के बारे में जानकारी देना, इसके अलावा इसी के अंतर्गत जो अलग-अलग वायु की दिशाएं हैं उनके बारे में सारी जानकारियां हमें यहाँ से मिलती हैं। इनके कई दूसरी चीज़ों के साथ भी रिलेशंस हैं, मतलब दूसरे संगठनों के साथ भी काम करते हैं और कई जानकारियां निकालते हैं और पूरी तरह से काम करते हैं। तो भाई विश्व मौसम विज्ञान संगठन आज की डेट में क्या है? संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी है। क्यों हो गई एजेंसी? क्योंकि इसने अनुसमर्थन कर दिया। आईएमओ के साथ ऐसा नहीं था, वो अंतरराष्ट्रीय था, ये विश्व है, तो इसमें वर्ल्ड लेवल पे सारी चीज रहती है। इसके अलावा ये संगठन में आज एक सौ तिरानवे सदस्य देश और राज्य क्षेत्र टेरिटरीज अंतर सरकारी संगठन है। अंतर सरकारी तो आप समझ ही चुके हैं। गैर सरकारी यानी एनजीओ है कि भाई डिसीजन खुद ही लेगा, लेकिन इनके सरकार के प्रतिनिधित्व इसमें हिस्सा लेते होंगे, जैसे भारत की तरफ से भी लेते हैं। अभी इसके जो वाइस प्रेसिडेंट हैं WMO के, इनका नाम है मृत्युंजय महापात्रा। जो मृत्युंजय महापात्रा साहब हैं वो अभी वाइस प्रेसिडेंट हैं WMO के। तो मतलब हमारे सरकार की तरफ से भी जा कोई प्रतिनिधित्व जाता है, इसका हिस्सा हो सकता है। और अभी तो प्रेसिडेंट ही है, मतलब वाइस प्रेसिडेंट ही है। प्रेसिडेंट अर्जेंटीना की सेलेस्टो पाउलो हैं, अभी मैं बताऊंगा उनके बारे में भी। लेकिन वाइस प्रेसिडेंट कौन है? मृत्युंजय महापात्रा। तो यानी अंतर सरकारी संगठन वो संगठन हो जाता है जिसमें सरकार हिस्सा लेती है, सरकार के प्रतिनिधित्व हिस्सा लेते हैं और भारत की तरफ से लिया जा रहा है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यह संगठन पृथ्वी के वायुमंडल की स्थिति, भूमि, महासागर, पृथ्वी के मौसम, जलवायु एवं जल संसाधनों के वितरण की जानकारी उपलब्ध कराता है कि भाई कहां पर जल संसाधन है, कहां मिल सकता है, मौसम कैसा रहेगा, जलवायु कैसी रहेगी, भूमि की स्थिति कैसी रहेगी, महासागरों की स्थिति कैसी रहेगी, वायुमंडल की स्थिति कैसी रहेगी, ये सारी तरीके से काम करता है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो आपको पता ही चल गया कि भाई स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। और याद करिए, आपको ही क्लास में पढ़ाया गया है कि भाई जब आईपीसीसी को बनाया गया, Intergovernmental Panel for Climate Change, ये कब बना? 1988 में बना। इसको बनने में दो संस्थाओं ने बहुत ज्यादा योगदान दिया, जिसमें आपका यूएनईपी है और आपका दूसरा मिलेगा आपको WMO. ये मैंने जब पढ़ाया था तो वहां बताया था। ये दोनों ने मिलकर आईपीसीसी बनाया और आईपीसीसी ही climate change के आधार पर था, जो उन्नीस सौ बानवे में पृथ्वी सम्मेलन के अंतर्गत हमने एक विषय रखा जिसको जलवायु परिवर्तन कहा गया, और जलवायु परिवर्तन के लिए एक फ्रेमवर्क बनाया गया, United Nation Framework Convention on Climate Change, जिसको आप U N F triple C कहते हैं। ये किस में आया था? यही आया था उन्नीस सौ बानवे के पृथ्वी सम्मेलन में, और यहीं पर पेशकश की गई थी कि भाई हम हर वर्ष मिलेंगे। तो उन्नीस सौ चौरानवे में ये पूरा निर्णय हुआ। फिर उन्नीस सौ पंचानवे से आपकी कॉप की बैठक होने लगी।
याद करिए, कॉप वन हुआ, फिर कॉप थ्री हुआ जिसमें हमने क्योटो प्रोटोकॉल, पेरिस समझौता, भारत में कॉप आठवां आयोजित हुआ था। तो उन्नीस सौ पंचानवे के बाद हर वर्ष कॉप आयोजित हो रहे हैं और अभी हम कॉप अट्ठाईस पर पहुंच चुके हैं जो कि दुबई में होने वाला है दो हज़ार तेईस में। तो ये जो विषय आपको दिख रहा है कि भाई यूएनएफसीसी कैसे बना, तो यूएनएफ ट्रिपल सी के बनने की कहानी आईपीसी से जुड़ी है और आईपीसीसी की कहानी WMO और यूएनईपी से जुड़ी हुई है। और यूएनईपी जो बना वो उन्नीस सौ बहत्तर के स्टॉकहोम सम्मेलन के बाद बना, लेकिन WMO जो बन गया वो उन्नीस सौ पचास में ही बन गया था, लेकिन ये और भी पुराना था, अठारह सौ तिहत्तर में बना, तभी अंतर सरकारी था यानी इंटर गवर्नमेंटल था, या फिर हम बोल सकते हैं इंटरनेशनल था, और इंटरनेशनल के बाद ये वर्ल्ड लेवल पे बना। तो कहीं ना कहीं आज हम जलवायु परिवर्तन की जो बात कर रहे हैं उसमें बहुत बड़ा योगदान किसका है, तो इसका भी है, WMO का भी है, क्योंकि आईपीसी की रिसर्च में WMO कई जानकारी देता है और उसके आधार पर climate change की बात होती है। इसी के द्वारा अभी एक रिपोर्ट जारी की गई है जिसमें बताया गया है कि दो हज़ार सत्ताईस तक, मतलब दो हज़ार तेईस से दो हज़ार सत्ताईस के बीच में पृथ्वी के तापमान का डेढ़ डिग्री सेल्सियस से बढ़ने की का अनुमान है। और इसका अनुमान जो हम पढ़ रहे थे इतनी बार कि जलवायु परिवर्तन में कि डेढ़ डिग्री सेल्सियस से अगर तापमान बढ़ने लगा तो हमारे कई द्वीप देश जैसे मॉरिशस जैसे देश, हवाई जैसे देश डूब जाएंगे। तो ये रिपोर्ट्स भी WMO की तरफ से आती हैं। इनके द्वारा दो रिपोर्ट्स जारी की जाती हैं, एक बुलेटिन, एक स्टेट ऑफ क्लाइमेट की रिपोर्ट है, उसी को भी हम बात भी करेंगे जो अभी हाल ही में रिपोर्ट आई भी थी। तो भाई उद्देश्य क्या है, ऐसे संगठनों का काम ही यही है कि वैश्विक स्तर पर काम करना। तो वैश्विक स्तर पर हर एक ऐसी जानकारी देना जिससे देशों को फायदा हो सके, मौसम से होने वाले बदलाव से नुकसान कम हो सके और अपना बेहतर तरक्की, आकलन, इन सारी चीजों में बेहतर हो सके, टेक्नोलॉजी का यूज किया जा सके। तो भाई WMO क्या कर रहा है, मौसम की जानकारी दे रहा है, जलवायु की भी, जल विज्ञान और संबंधित पर्यावरणीय सेवाओं के क्षेत्र में वैश्विक नेतृत्व और दक्षता प्रदान करता है। तो ये एक तरीके से वैश्विक नेतृत्व कर रहा है, वर्ल्ड लेवल पे लीडरशिप कर रहा है, चाहे मौसम हो यानी आपका सीजन्स या मेट्रोलॉजी की बात करें, क्लाइमेट की बात करें, जल विज्ञान की बात करें, हाइड्रोलॉजी की बात करें, या आपके एनवायरमेंटल जितने इश्यूज हैं उनके लिए एक संगठन एकदम अड़ा रहता है, जो नाम है इसका WMO. इसके अलावा ये संगठन सभी राष्ट्रों की सामाजिक भलाई के लिए कार्य करता है। देखिए हमारी यही तो बात थी कि जब ये क्या था, अंतर्राष्ट्रीय मौसम विज्ञान था, तो इन सारे राष्ट्रों का विषय था, लेकिन इसी का नाम विश्व क्यों किया गया, क्योंकि उसके पीछे कारण था सामाजिक भलाई, कि सारे राष्ट्रों की सामाजिक भलाई की जाए, कोई ऐसा ना सोचा जाए कि हमारे यहाँ इस मौसम से कोई या कोई चक्रवात आ रहा है तो इस चक्रवात से ऐसा सोचा जाए कि भाई भारत बच जाए और बांग्लादेश में तबाही हो जाए। तो ये कहीं पर भी WMO का लक्ष्य नहीं होता है, चाहे भारत भी इनको जो जानकारी मुहैया कराता है, क्योंकि भारत से भी बहुत सारे इनपुट्स मिलते हैं WMO को। जो मैं बता रहा हूं आपको, कई ऐसे देश हैं, ब्रुनई जैसे देश, इंडोनेशिया जैसे देश, इन ये बार बार WMO में जाकर कहते हैं कि भाई भारत से मिली हमें ये जानकारी काफी लाभान्वित रही, और WMO भी इसकी सराहना करता है कि भारत जब से सदस्य रहा है, भारत ने बहुत ही पॉजिटिव वे में इसमें साथ दिया है। तो इसमें सभी राष्ट्रों की सामाजिक भलाई का कार्य है। इसके अलावा इसके कार्यों में देखा जाए तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपने कार्यक्रम, अलग-अलग प्रोग्राम्स चलाते हैं, अवेयरनेस के प्रोग्राम चलाते हैं, ताकि आपका वैश्विक स्तर पर पूरी तरह से निगरानी भी रखी जा सके, सुरक्षा भी दी जा सके कि भाई किसी भी तरह से नुकसान ना हो किसी देश के अंतर्गत। जैसे आपने देखा कि भाई मुंबई के अंतर्गत चक्रवात आना था तो हमारी जो एनडीआरएफ की टीम्स थी वो बहुत एक्टिव हो गई थी। उड़ीसा में जब चक्रवात आए थे तो वहां पर कई लोगों को जो कस्बों में रहते थे या तटीय क्षेत्रों में रहते थे वहां से उनको खाली करके रेस्क्यू सेंटर्स पे भेज दिया गया था, उनके खाने पीने की व्यवस्था की गई थी। तो ये सारी निगरानी भी WMO कर रहा होता है, तो उसके कार्यों के अंतर्गत आता है। तो WMO अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपने कार्यक्रमों के माध्यम से पर्यावरण की निगरानी और सुरक्षा में अग्रणी भूमिका निभाता है। इसके अलावा अन्य रा-, संयुक्त राष्ट्र एजेंसियां हो गई भाई, जो बाकी की एजेंसीज हैं, जैसे कि अगर हम बात कर रहे हैं यूएनईपी, अब यूएनईपी के साथ भी इसके पूरे के पूरे संपर्क हैं। इसके अलावा WHO के साथ भी ये मिलकर काम कर रहा है, यूनिसेफ के साथ भी मिलकर काम कर रहा है। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ अकेले काम कर रहा है, ये अगर इनसे कोई डेटा मिल रहा है तो उसको भी ले ले रहा है, आईपीसीसी को वो भी प्रदान कर दे रहा है। तो इस तरीके से मिलजुल कर काम करने वाला है। मतलब अन्य संयुक्त राष्ट्र एजेंसियां, राष्ट्रीय मौसम विज्ञान यानी नेशनल मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट हो गए, जैसे इंडिया का आईएमडी है, इससे भी कोई इनपुट मिला तो सारे देशों के साथ साझा कर दिया। और जल विज्ञान सेवाओं के सहयोग से WMO कई पर्यावरण सम्मेलनों के कार्यान्वयन में सहयोग करता है और कई तरह के एनवायरमेंटल प्रोग्राम आयोजित कराता है जिसमें इनपुट्स बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन से इसको मिले होते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो इस संगठन की सरकारों को सलाह देने और मौसम के आकलन करने में महत्वपूर्ण भूमिका होती है। ये सारी सरकारों से उनके इनपुट भी लेता है, अपने इनपुट भी देता है। कुल मिलाकर लोगों का लाभ हो, लोगों को नुकसान ना हो, उनकी सुरक्षा हो, पर्यावरण की सुरक्षा हो, इस वैश्विक स्तर पर विकास तो हो लेकिन विकास ऐसा ना हो कि विनाश हो जाए। इन सारी चीजों को बैलेंस करने का काम WMO को दिया गया है। और WMO की ये गतिविधियां राष्ट्र के सतत विकास और कल्याण को सुनिश्चित करने में योगदान देती है, जो हमने अभी बात करी। तो ये आपको बात, बात पता चली गई। इसके अलावा इसकी जो अभी अध्यक्ष हैं अर्जेंटीना की सेलेस्टे साउलो हैं, इनको अभी हाल ही में बनाया गया है। ये कहां से बिलोंग करती हैं? अर्जेंटीना से हैं। नाम इनका सेलेस्टे साउलो नाम है। ये WMO की सदस्य ही थी लेकिन अब ये प्रेसिडेंट बन चुकी हैं। और जो इसके वाइस प्रेसिडेंट हैं वो भारत के ही आईएमडी के एक विभाग में हुआ करते थे जिनका नाम था मृत्युंजय महापात्रा। तो भारत और WMO कब से हैं? 23 मार्च से हैं, एक दूसरे का साथ दे रहे हैं। और अब तो भारत का वाइस प्रेसिडेंट भी WMO में बैठ रहा है, मतलब भारत का वाइस प्रेसिडेंट मतलब WMO का वाइस प्रेसिडेंट भारत की ओर से है। ये जो है इनका नाम मृत्युंजय महापात्रा है, ये अभी वाइस प्रेसिडेंट है। इसके अलावा इसकी दो रिपोर्ट्स बहुत महत्वपूर्ण है। एक है ग्रीन हाउस गैस बुलेटिन। भाई जो ग्रीन हाउस गैस बुलेटिन है ये सारी खबरें यहां से बताता रहता है, क्योंकि इसका पूरा का पूरा मैंने क्या बताया कि भाई WMO IPCC को भी कई तरह के इनपुट्स देता है और IPCC UNFCCC के कई तरह के आकलनों में काम आता है जो कॉप में डिस्कशंस होते हैं। तो जितनी ग्रीन हाउस गैस हैं, चाहे हम CO2 की बात करें, मीथेन की बात करें, नाइट्रस ऑक्साइड की बात करें, सल्फर हेक्साफ्लोराइड की बात करें, नाइट्रस ट्राइफ्लोराइड की बात करें, क्लोरोफ्लोरोकार्बन ले लें, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन ले लें, आपका परफ्लोरोकार्बन ले लिया जाए, इन सारी चीज़ों के बारे में एक बुलेटिन जारी किया जाता है WMO के द्वारा। तो ग्रीन हाउस गैस बुलेटिन भी लाया जाता है। और एक आती है state of the global climate. ये रिपोर्ट अगर हम देखते हैं तो इस रिपोर्ट ने अभी दावा किया है कि भाई 2023 में हम चल रहे हैं, 2024, 2025, 2026 और 2027, मतलब इन पांच सालों में पृथ्वी का तापमान डेढ़ डिग्री सेल्सियस से बढ़ेगा। ये खतरे की घंटी है। और ये अब जो कॉप 28 बैठक होने वाली है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की 28वीं बैठक जो दुबई में होने वाली है, वहां पर एक बहुत बड़ा मुद्दा जो होगा वो स्टेट ऑफ ग्लोबल क्लाइमेट की रिपोर्ट को रखा जाएगा और वहां पर चर्चा होगी कि भाई जो ये रिपोर्ट दावा कर रही है इसको कैसे कम किया जाए, हम कैसे विक-, विकसित देशों को, विकासशील देशों को साथ में मिलकर काम करा सकें, नहीं तो बातचीत ही होती रहेगी और पृथ्वी का तापमान बढ़ गया तो फिर नुकसान क्या, फिर पृथ्वी को हम रिवर्स नहीं कर पाएंगे। कहीं अब कोई देश ही पानी के अंतर्गत डूब गए तो उनको क्या किया जाएगा। जैसे आप देखते हैं कि भाई आज किसी जगह पर वर्षा हुई, अब वर्षा हुई तो कई जगह पे बाढ़ आ गई, अब बाढ़ आने के बाद होता है कि भाई 15-20 दिन बाद सामान्य स्थिति हो जाती है। अब आप सोचिए कोई देश था, वो देश ही डूब गया, जलमग्न ही हो गया, फिर क्या किया जाएगा? क्या वहां पे 5-7 दिन बाद वो जल नीचे चला जाएगा क्या? तो इस तरह का विषय है कि जिसको आप रिवर्स नहीं कर सकते, इतनी बुरी स्थिति है पृथ्वी की। तो इस पर अभी जो बैठक होने वाली है दुबई में, ये बहुत बड़ा मुद्दा है स्टेट ऑफ ग्लोबल क्लाइमेट जो 2022 की रिपोर्ट आई है 23 में। इसके अलावा भारत में एक विभाग है, अगर भारत की बात करें तो भारत की तरफ से इसी के अंतर्गत एक आईएमडी काम करता है और आईएमडी भारत के पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के अधीन है, यानी भारत आईएमओ का सदस्य है। कब से है? 23 मार्च से है। लेकिन भारत की जो संस्था इसमें सबसे ज्यादा अग्रणी भूमिका निभाती है उसका नाम है आपका आईएमडी, यानी इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट। ये कब बन गया था? तो ये 1875 में ही बन गया था। जब आईएमओ बना था उसके 2 साल बाद ही बन गया था। लेकिन जब भारत आजाद हुआ तो फिर इसको मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंतर्गत लाया गया। तो आज जो है ये भारत के एक मंत्रालय के अंतर्गत आता है, पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय, लेकिन बन गया है कब? 1875 में ही बन गया है। तो इसके अलग-अलग जगह पर आपको हेडक्वार्टर्स देखने मिलेंगे। शुरुआत में ये शिमला में भी रहा।
1905 के आसपास का जो डेटा कहता है। 1928 के आसपास आते आते ये पुणे में शिफ्ट हो गया था। उसके बाद आज वर्तमान में न्यू दिल्ली में है। नई दिल्ली में आज आपको आईएमडी का मुख्यालय मिलेगा, लेकिन भारत के अलग अलग केंद्रों से ये पूरी तरह से काम करते हैं। भारत इसका सदस्य 23 मार्च 1950 से है। तो भारत विश्व मौसम विज्ञान संगठन का सदस्य देश है 23 मार्च से। और 23 मार्च को हम क्या मनाते हैं? वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डे, यानी विश्व मौसम विज्ञान दिवस हम 23 मार्च को ही मनाते हैं और भारत इसका सदस्य शुरुआत से रहा है। इसके अलावा बहुत सारी जानकारियां हमने भी आईएमडी को दी है, WMO को दी है आईएमडी ने, और आईएमडी को भी बहुत सारी जानकारियां मिली हैं। कुछ यहां पर मैंने विशेष तौर पर चीजें जोड़ी हैं, जैसे अरब सागर के ऊपर आप देख रहे होंगे गंभीर चक्रवातों की संख्या ने प्रति दशक, मतलब हर 10 साल में एक एक चक्रवात बढ़ता जा रहा है। पहले अगर 10 होते थे तो अब 11 हो गए, पहले 12 होते थे तो 13 हो गए। तो अरब सागर के ऊपर गंभीर चक्रवातों की संख्या में प्रति दशक एक की वृद्धि हुई है और भारत में वर्ष 1901 के बाद अधिकतम तापमान 0.99 डिग्री सेल्सियस से वृद्धि हुई है। ये हमें किसने पूरी जानकारी साझा की हुई है? WMO ने की हुई है, उसके आधार पर हम काम कर रहे हैं। दूसरा एक और महत्वपूर्ण डेटा है जो WMO और भारत के बीच में साझा हुआ है कि भारत में भी भारी वर्षा की घटनाओं में उल्लेखनीय वृद्धि हुई है और यही क्या कारण बन रहा है, बाढ़ का कारण बन रहा है। ये सारी रिपोर्ट्स WMO के द्वारा दी गई है और इसके पीछे कहीं ना कहीं जलवायु परिवर्तन का ही कारक बताया गया है। इसलिए हम जो है वैश्विक तापन जैसी घटनाओं के लिए अलग-अलग कदम उठा रहे हैं। भारत भी जो है हरित ऊर्जा की तरफ जा रहा है, अक्षय ऊर्जा की तरफ जा रहा है, ताकि ये जो जितने खतरे उत्पन्न हो रहे हैं उनको कम किया जा सके। इसके लिए कई तरह के प्रोग्राम्स इंडिया में चल रहे हैं। एक क्वेश्चन है मेरी तरफ से आज आपके लिए कि भाई भारतीय उष्णकटिबंधीय मौसम विज्ञान संस्थान का मुख्यालय भारत में कहाँ स्थित है? पुणे में स्थित है, बेंगलुरु में स्थित है, नई दिल्ली में है, चेन्नई में है? इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। इसका सही आंसर कहाँ मिलेगा तो मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे तो आपको मिल ही जाएगा। इसके अलावा कमेंट सेक्शन में आप जल्दी से देंगे इसका आंसर। कोई भी तरह के इश्यूज आते हैं, मेरी मेल आईडी है, यहाँ क्वेश्चन पूछ लेंगे। ये इंस्टाग्राम आईडी है, यहाँ पर जुड़ सकते हैं और टेलीग्राम ग्रुप से आपको पीडीएफ भी मिल जाएगी, तो पीडीएफ वहाँ से ले लीजिएगा। इसके अलावा मेरे साथ आप पर्यावरण पारिस्थितिकी, विज्ञान प्रौद्योगिकी, ये दो सब्जेक्ट्स पढ़ना चाहते हैं तो P two I batch join कर सकते हैं। इसमें हिंदी माध्यम में वैसे ये 11 अगस्त से बैच शुरू हो रहा है, इंग्लिश में भी है, इंग्लिश में भी है, लेकिन हिंदी माध्यम के अंतर्गत आपको दो सब्जेक्ट्स मेरे द्वारा पढ़ाए जाएंगे, साइंस एंड टेक्नोलॉजी और पर्यावरण पारिस्थितिकी। तो इससे आप जुड़ सकते हैं। मेरा कोड है मनीष लाइव, इसको यूज़ करेंगे तो 29,999 में ये कोर्स मिलेगा, जिसमें दिल्ली आने का मौका, रहने का, इंटरव्यू की तैयारी और मेंस की तैयारी करने का मौका इस बैच के थ्रू मिल जाएगा। इसके अलावा और भी कोई तरह की प्रॉब्लम्स होंगी तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएंगे। Thank you very much for watching this. Have a great day.
Hindi में यूपीएससी की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।